जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले वार्षिक राशि फल कर्क राशि का कैसा बीतेगा साल 2023, उनके पूरे टोटल चीज़ों के बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। कैसी रहेगी स्वास्थ्य की स्थिति, धन की स्थिति, परिवार की स्थिति, प्रेम की स्थिति, दाम्पत्य जीवन की स्थिति, प्रे और, और व्यापार की स्थिति, नौकरी की स्थिति, स्टूडेंट की स्थिति, इसके बारे में बड़ा डिटेल में आपको मैं समझाने वाला हूं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो वार्षिक कुंडली के अनुसार कर्क राशि वालों ध्यान से सुन लो, वार्षिक कुंडली के अनुसार ग्रहण योग एक्टिव है, यानी कि साल 2023 में आपको गायत्री मंत्र का ओम का पाठ करना पड़ेगा। कारण क्या है कि मानसिक अशांति आपको ज़्यादा रहेगी, मानसिक उलझन में आप ज़्यादा पड़ सकते हैं साल 2023 में, और माता-पिता के स्वास्थ्य में की दृष्टि से भी ये वर्ष बहुत अच्छा नज़र नहीं आ रहा है। साल 2023 में आपकी शत्रुताएं बढ़ सकती हैं, आपसे जलने वाले, आपसे चिढ़ने वाले बढ़ सकते हैं। साथ ही साथ आपको गलत भी समझा जा सकता है, आपके प्रति राजनीति भी हो सकती है, क्योंकि ग्रहण दोष बना हुआ है, इसलिए तो कहा ओम का और गायत्री मंत्र का पाठ पूरे साल करना तो अच्छा बैलेंस बना रहेगा। साल 2023 में अगर देखा जाए, ऑफिस के अंदर देखा जाए तो कोई लालछन आपके ऊपर लग सकता है, कोई आरोप प्रत्यारोप का माहौल आपके ऊपर चल सकता है। साल 2023 में मानसिक एकाग्रचित्ता आपकी थोड़ी सी कमी आएगी, माता-पिता के स्वास्थ्य में भी परेशानी रहेगी, लेकिन मैंने उसका उपाय भी आपको बता दिया है। गायत्री मंत्र का जाप एक माला जरूर करिएगा, ओम के मंत्र का जाप एक माला करेंगे तो शांति आएगी, याद रखिएगा। आप बात कर लेते हैं कर्क राशि के धन की स्थिति के बारे में। तो धन की स्थिति में वर्षेश कुंडली के अनुसार बुध आदित्य योग बन रहा है, यानी कि ये स्थिति बहुत अच्छी है, यानी कि साल 2023 में धन में अच्छी वृद्धि हो रही है, रुका हुआ आपका धन मिल जाएगा कर्क राशि वालों का, मार्केट में फंसा हुआ धन आपका मिल जाएगा, विदेश से धन नहीं आ रहा तो वो मिल जाएगा, किसी से कोई डील की है वहां से धन नहीं आ रहा, सरकारी धन नहीं आ रहा, वो धन आपको मिल जाएगा क्योंकि बुध आदित्य योग बन रहा है। साथ ही साथ देखा जाए तो आप जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या आपने इससे पहले जो की है उससे भी आपको अच्छा, आ, गेन प्राप्त होगा, तो इन्वेस्टमेंट से भी अच्छा आपको गेन प्राप्त होगा और किसी की सलाह से आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा, तो कहीं ना कहीं ये भी अच्छा हो रहा है। लेकिन धन से संबंधित किसी से लेन देन यदि आप कर रहे हैं तो थोड़ा कागजी कार्रवाई करके ही करें, याद रखिएगा कर्क राशि वालों। और जिनका नाम का पहला अक्षर एफ लेटर से शुरू होता है या वाई लेटर से शुरू होता है, उससे अगर आप धन का लेन देन कर रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी का लेन देन कर रहे हैं, तो कागजी कार्रवाई एक तो करें, ब्लाइंड फेथ ना करें, नहीं तो आपको अच्छी खासी परेशानी दे सकता है। थोड़ा सा ये सावधानी रखेंगे, पूरा वर्ष अच्छा है।
अब बात कर लेते हैं पारिवारिक स्थिति के बारे में। तो वार्षिक कुंडली में मालव्य योग और शश योग 2023 में बन रहा है, यानी घर के अंदर कहीं ना कहीं फैमिली मेंबर में से कोई मेंबर के लिए वाहन खरीदने के योग बनते हैं, आप भी वाहन चेंज कर रहे हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है क्योंकि मालव्य योग बन रहा है। साल 2023 में परिवार के अंदर चतुर्थ भाव में केतु भी विराजमान है, इसलिए देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपके घर के अंदर बाथरूम का काम या फिर टाइल्स का काम या बिजली का काम आप, आपके घर में कराने के योग भी बन रहे हैं। लेकिन परिवार के अंदर जो फैमिली मेंबर है उनके पर्सनल लाइफ और या करियर से संबंधित रुके हुए काम आपके भाई बहनों के, आपके माता पिता के बनने के योग साल 2023 में बन रहे हैं, यानी कि पारिवारिक स्तर से साल 2023 बहुत बहुत लाभकारी रहेगा। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की संतान के बारे में। जिन लोगों की संतान है वो इस कार्यक्रम को देख सकते हैं, इस पक्ष को, को देख सकते हैं, चाहे आपकी छोटी संतान है चाहे आपकी बड़ी संतान है, और जो कंवारे हैं वो इसको थोड़ा स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। तो वार्षिक कुंडली के अनुसार देखा जाए तो संतान भाव का जो स्वामी है वो शत्रु राशि में बैठा हुआ है, इसलिए कहीं ना कहीं देखा जाए तो साल 2023 के अंदर संतान के लिए थोड़ा सा संघर्षकारी साल ये रह सकता है। अब वो कैसा रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। पहले छोटी संतान की बात कर लेते हैं। तो छोटी संतान का देखा जाए तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां लेकर आ सकता है, या कोई उपचार उनका करा के उनको ठीक किया जा सकता है, या कोई इलाज उनका किसी परेशानी के लिए चल सकता है और बाद में ठीक भी हो जाएंगे, यानी परेशानी भी लेके आ रहा है और उसका हल भी साल 2023 में मिल जाएगा। बड़ी संतान के लिए अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं उनको कहना है कि वाहन थोड़ा ध्यान से चलाए, क्योंकि थोड़ा सा लिटिगेशन के बड़ी संतान के योग बन रहे हैं, विद्या में रुकावटों का योग बन रहा है, एकाग्रचित्ता में कमी के योग बन रहे हैं, पेट त्वचा संबंधी परेशानी बड़ी संतान को साल 2023 में ज़्यादा रहेगी, क्योंकि देखा जाए तो साल 2023 में आपकी जो बड़ी संतान है वो गुस्सैल हो सकती है, वो ऐसा हो सकता है कि मनमर्जी करे, बात ना माने, उससे उनको नुकसान होगा। थोड़ा उनको धैर्य कराएं, थोड़ा उनसे मेडिटेशन योगा कराएं, ओम का जाप कराएं, इससे थोड़ा सा क्या होगा, उनको लाभ होगा। साथ ही साथ साल 2023 में अगर आपकी संतान बड़ी है तो उनके बुरी संगत में पड़ने के भी थोड़े योग बन रहे हैं, यानी बड़ी संतान पे आपको ध्यान देना पड़ेगा, चाहे बेटा हो बेटी हो, उन पे आपको ध्यान देना है। और एक बार हो सके तो उनकी कुंडली डेट ऑफ बर्थ देख के उनकी कुंडली एक बार दिखा ले, क्योंकि जो ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा वो उनकी कुंडली के अकॉर्डिंग मिलेगा। यहाँ से थोड़ा संतान का गड़बड़ आ रहा है, हो सकता है उनकी संतान की कुंडली में अच्छा आ रहा हो तो नॉर्मल हो जाएगा, तो एक बार उनकी कुंडली जरूर चेक कराएं। अब बात करते हैं कर्क राशि के स्टूडेंट यानी विद्यार्थियों के बारे में। उससे पहले मैं कहना चाहता हूं, कि बहुत से कर्क राशि वाले कमेंट में लिखते ही रहते हैं कि गुरुजी, बहुत से एस्ट्रोलॉजर, बहुत से ज्योतिषी हर साल बताते हैं बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा, लेकिन हमारा तो कुछ होता ही नहीं है, ना अच्छा होता है ना बुरा होता है। कई सालों से हम सुनते आ रहे हैं और देखते आ रहे हैं, चीज़ें पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन हमारा तो कुछ होता ही नहीं है, जो आप बताते वो होता ही नहीं है। तो मित्रों, सबसे बड़ी बात क्या है कि आपको ये मालूम ही नहीं है कि आपकी राशि क्या है। एक्चुअली में क्या है, या तो आप सनसाइन से अपने राशि देख रहे हैं या नाम से आप अपनी राशि देख रहे हैं, आपको जन्म कुंडली के बारे में कुछ नॉलेज ही नहीं है, मैं ये मान के चलता हूँ, क्योंकि आपको अपनी राशि मालूम ही नहीं है। अब आप अपनी राशि, सटीक राशि, रिएक्टिफाई वाली राशि कैसे पता करेंगे, इसके लिए देखा जाए तो इसी वीडियो के नीचे, चाहे आप फेसबुक में देख रहे हैं, यूट्यूब में देख रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन पे कर्क राशि की वीडियो अपलोड है। उस वीडियो के अंदर मैंने पूरा ज्ञान दे दिया है, यानी कि उसके अंदर कर्क राशि के क्या करैक्टरिस्टिक होते हैं, क्या व्यक्तित्व होते हैं, क्या उनका पॉजिटिव होता है, क्या उनका नेगेटिव होता है, क्या उनके साथ घटनाएं होती हैं, उनका दाम्पत्य जीवन कैसा रहता है, उनकी धन की स्थिति कैसी रहती है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी गई है। तो अगर आप उसको दे, आप उसको देखेंगे और आपसे वो मैच कर रहा है तो 100% आपकी कर्क राशि है जो मैं बता रहा हूं वो आप पे सूट करेगा। और आप पे अगर मैच नहीं कर रहा तो माफ करना, आपकी कर्क राशि नहीं है, आप जबरदस्ती देख रहे हैं। तो फिर आपको क्या करना है, आप ऊपर की या नीचे की राशि के करैक्टरिस्टिक यानी मिथुन के देख लें या सिंह राशि के करैक्टरिस्टिक देख लें, जिससे कि ये पता चलेगा कि आपकी एक्चुअल में राशि क्या है, तो आपको गाइडेंस मिलेगी और आपको हेल्प मिलेगी। क्योंकि क्या होता है, आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने कर्क राशि का सुन लिया कर्क राशि वालों ने, लेकिन कुछ सूट ही नहीं किया, तो आपको उस करैक्टरिस्टिक को जाके देखना पड़ेगा। तो डिस्क्रिप्शन में जाएं, कर्क राशि वाली वीडियो जरूर देखें। चलिए आप स्टूडेंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो साल 2023 कर्क राशि वाले स्टूडेंट याद रखिएगा कि थोड़ा संघर्षकारी साल रहेगा, थोड़ा वाद विवाद, माता पिता से वाद विवाद, किसी वाद विवाद में फंस सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। मित्रों से वाद विवाद रहेगा, लिटिगेशन के में भी रह सकता है, और कार्य का रिजल्ट भी बहुत अच्छा नहीं आएगा, यानी कि आशा के अनुरूप नहीं आएगा, लेकिन संतोषजनक रहेगा। नेत्र की परेशानी आपको रह सकती है। तो साल 2023 थोड़ा संघर्षकारी आपका रह सकता है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वाले वो लोगों के बारे में जो नौकरी करते हैं, साल 2023 करियर के लिए कैसा है। तो करियर में वर्षेश कुंडली के अंदर बुधादित्य योग और विपरीत राजयोग, दो अच्छे राजयोग बने पड़े जो बेस्ट रिजल्ट साल 2023 में देने वाले हैं। यदि आप देखा देखा जाए तो यदि आप सीरियस होके जॉब करेंगे, काम करेंगे, अनुशासन रखकर आप काम करेंगे, तो साल 2023 में उच्च अधिकारियों के राइट हैंड आप बन जाएंगे। उच्च अधिकारी आपको अप्रिशिएट करेंगे, आपको अच्छा ऑफर देंगे। और यदि आप सीरियस होके काम ही नहीं करेंगे तो मान के चलिए हल्के से आपका धन वृद्धि हो जाएगी, हल्के से पद वृद्धि हो जाएगी, बस उसी में काम खत्म हो जाएगा। क्योंकि साल 2023 में बुधादित्य योग जो धन वृद्धि और पद वृद्धि के लिए होता ही है, साथ ही साथ विपरीत राजयोग है और विपरीत राजयोग में आदमी रंक से राजा बन जाता है। तो इसके लिए आपको नौकरी में सीरियस होना पड़ेगा, अनुशासन से अपना सीरियसली काम आपको करना पड़ेगा। ऑफिस के अंदर देखा जाए तो साल 2023 में आपको सारी सुख सुविधाएं प्राप्त होंगी या फिर सुख सुविधाओं के लिए कोई खर्च भत्ता आपको मिल सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ जो विदेश में ट्राई करना चाहते हैं तो साल 2023 में ट्राई करें, विदेश जा विदेश में जॉब लगने के आपके योग बन रहे हैं या अच्छी जॉब आपको दूर ही मिलेगी। अगर आप दूर जाना चाहते हैं या दूर जाने के लिए तैयार है तो आपको अच्छा धन मिलेगा, उसके लिए आपको थोड़ा दूर जाना पड़ेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो साल 2023 नौकरी वालों के लिए अच्छा साल है और कुछ लोगों के लिए वेल एंड गुड साल है। अब बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन के लिए देखा जाए तो मालव्य और सस योग वार्षिक कुंडली में बना हुआ है, यानी साल 2023 में ये जो साल है रिलेशनशिप, संबंध, प्रेम के लिए बेस्ट साल रहेगा। यानी कि आप पति पत्नी हो चाहे प्रेमी प्रेमिका हो, उनके लिए, उनके गठजोड़ के लिए बेस्ट साल है ये साल 2023, क्योंकि मालव्य योग बना हुआ है। सबसे पहले प्रेमी प्रेमिकाओं के बारे में बात कर लेते हैं। तो प्रेम में बाधा या शादी में अड़चन खत्म होगी, पहला चीज ये। आपके विवाह के योग, आपके पार्टनर के विवाह के योग अब साल 2023 से शुरू हो जाएंगे। साथ ही साथ आपके पार्टनर के करियर में, धन पद में वृद्धि होगी, उनका वाहन योग बनेगा। तो प्रेमी प्रेमिका, लव कपल के लिए भी साल 2023 बड़ा एंजॉयमेंट वाला और एनर्जेटिक रहेगा। बात कर ले पति पत्नी की, तो देखा जाए तो पहला चीज आपके पार्टनर का वाहन का योग बन रहा है, वाहन चेंज कर सकते हैं, बड़ा वाहन ले सकते हैं, ऐसा योग बन रहा है। साथ ही साथ आपके पार्टनर को संतान या आ, देखा जाए आ, आपके संतान संबंधी कोई खुशखबरी मिलेगी, चाहे बड़ी संतान है या संतान नहीं हो रही है तो संतान संबंधी खुशखबरी मिलेगी, और संतान बड़ी है छोटी है तो उनसे संबंधित कोई ना कोई खुशखबरी प्राप्त होगी। साथ ही साथ साल 2023 में आपके पार्टनर को अच्छा धन प्राप्त होगा। तो पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका दोनों के लिए साल 2023 वेल एंड गुड है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि के व्यापारियों के बारे में, जो अपना काम करते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, दुकान चलाते हैं, उनके लिए साल 2023 कैसा है। तो साल 2023 में वार्षिक कुंडली के अंदर ग्रहण दोष बन रहा है, यानी कि साल 2023 बहुत सारी समस्या लेके आएगा, बहुत सारा अनुभव आपको मिलेगा और आप थोड़ा सा धैर्य रखेंगे और वो अनुभव प्राप्त करेंगे तो आगे आप महान भी बनने वाले हैं। पहला चीज़, साल 2023 में आपके काम में परेशानियां रहेगी, आपको धोखा मिल सकता है, साथ ही साथ आपकी डाटा या आपकी इंफॉर्मेशन या आपके ऑफिस की जानकारियां लीक होंगी, कोई आपके विश्वास को तोड़ेगा, ऐसा योग नज़र आ रहा है। तो इसके लिए आपको एक बार अपनी पत्रिका दिखाने की ज़रूरत है। अगर आपकी पत्रिका में नॉर्मल है या अच्छा पीरियड चल रहा है आपकी जन्म पत्रिका में, तो ये जो साल 2023 में जो ये खराब योग आ रहा है इसका इतना ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। फिर भी आप सावधानी रखें। ऑफिस के अंदर अगर आप काम करते हैं तो अपने सॉफ्टवेयर के अंदर कोई ना कोई अच्छी सुविधाएं लगा ले, कोई लॉक लगा ले, कोई की लगा ले, अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर ले, अपने डाटा को जाना ना दे, क्योंकि डाटा लीक होने की पूरी संभावना है जिससे आपके काम में नुकसान होगा, ये याद रखिएगा। बाकी व्यापारियों के लिए ये अगर सावधानी रखेंगे और आपने ऑलरेडी कोई लॉक लगा रखा है, कोई ऐसा सिस्टम जनरेट कर रखा है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। साल 2023 अच्छा ही जाने वाला है। मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।